तो दोस्तों आज है 6 जनवरी 2024, बात करेंगे इस वीडियो पे आईटी सेक्टर की दिग्गज कंपनी Wipro लिमिटेड शेयर के बारे में, जहां पे लास्ट डे यानी फ्राइडे के दिन शेयर क्लोजिंग दिया था चार सौ छप्पन रुपए पांच पैसे पे, लगभग 0.81% तेजी के साथ। तो बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट लेटेस्ट अपडेट के बारे में, साथ में शेयर होल्डर के लिए एक बहुत बढ़िया न्यूज़ है और आपका आगे का रणनीति क्या हो सकता है Wipro लिमिटेड की शेयर के ऊपर। तो रिक्वेस्ट करूंगा सबको प्लीज वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक जरूर देखना। तो दोस्तों जैसे कि आपको मालूम है दिसंबर का महीना ऑलरेडी खत्म हो चुका है, साथ में एक नया साल शुरू हो चुका है, साथ में एक नया क्वार्टर शुरू हो चुका है। तो बेसिकली दिसंबर क्वार्टर का रिजल्ट आउट होगा जनवरी के महीने पे। अब कंपनी ने दोस्तों एक तो रिजल्ट की डेट अनाउंसमेंट किया और शेयर होल्डर के लिए सबसे खुश खबर यह है कि इस बार दोस्तों रिजल्ट के साथ साथ आपको डिविडेंड भी मिलेगा, ठीक है। तो कंपनी दोस्तों डेट फिक्स्ड किया 12 जैन 2024 को। और आप सभी को मैं रिक्वेस्ट करूंगा एक तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिए और पास में नोटिफिकेशन बेल को जरूर क्लिक करना। जब भी कंपनी द्वारा ऑफिशियली रिजल्ट और साथ में डिविडेंड का नोटिस आउट हो जाएगा तो सबसे पहले मैं आपको वीडियो के थ्रू शेयर कर दूंगा कितने रुपए का डिविडेंड, वो बेसिकली आपको मालूम पड़ेगा 12 तारीख को, 12 जैन 2024। अभी देखिए ज़्यादा टाइम नहीं है, आज तो 6 तारीख हो ही चुका है, तो मतलब नेक्स्ट ट्रेडिंग वीक पे एक्चुअली कंपनी का रिजल्ट आउट होगा, साथ में डिविडेंड का नोटिस। अब देखिए लास्ट ईयर भी हमने देखा था कंपनी डिविडेंड दिया था, ठीक ठाक एक डिसेंट टाइप का डिविडेंड, तो आई थिंक इस बार भी एक डिसेंट टाइप की डिविडेंड कंपनी अनाउंसमेंट कर सकता है। बाकी दोस्तों आपको क्या लगता है कि इस बार कंपनी कितने रुपए का डिविडेंड देगा, प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। अब जैसे कि आपको मालूम है कि कोई बड़े बैंक्स या कोई बड़े कंपनीज जब रिजल्ट आउट करते हैं उसके पहले एक्चुअली ब्रोकरेज द्वारा कुछ एनालिस्ट द्वारा अपना अपना एक फोरकास्ट आता है कि चलो ठीक है कंपनी इस टाइप की रिजल्ट प्रेजेंट कर सकते हैं इस क्वार्टर में। तो सेम चीज दोस्तों इस बार देखने को मिला नुभामा के तरफ से। तो नुभामा के तरफ से कुछ ऐसा स्टेटमेंट दिया कि Wipro क्वार्टर थ्री प्रीव्यू, ठीक है, मतलब एक टाइप का forecast, PAT means profit after tax likely to decline. तो दोस्तों यहां पे मेंशन किया नुभामा की तरफ से कि Wipro का जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स रहेगा वो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 12% डिक्लाइन करेगा, यानी गिरावट होगा। टोटल 2680 करोड़ के आसपास कंपनी का टोटल नेट प्रॉफिट आने का चांस है। आइए अब थोड़ा नीचे नीचे चल के थोड़ा आर्टिकल को अच्छे से पढ़ लेते हैं कि कौन सी सेगमेंट पे गिरावट होगा, कौन सी सेगमेंट पे रिकवरी होगा। तो देखिए यहाँ पे नुवामा की तरफ से बेसिकली जो मेंशन किया कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 12.2% के आसपास डिक्लाइन हो सकता है, साथ में कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है, ठीक है, 2680 करोड़ के आसपास होने का चांस है। But at the same time ये भी मेंशन किया कि देखिए सिक्वेंशियली मतलब क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे पैट यानी प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो है ऑलमोस्ट 1.3% के आसपास ग्रोथ होने का चांस है। ऑब्वियसली लास्ट ईयर पे हमने देखा था कि कंपनी का जो नेट प्रॉफिट था वो काफ़ी ज़्यादा था, तीन हज़ार बावन करोड़, तीन हज़ार बावन करोड़ से इस बार गिर के 2680 करोड़ तक आने का चांस है। At the same time last quarter यानी क्वार्टर टू में हमने देखा था कंपनी का नेट प्रॉफिट का नंबर था दो रुपये और इस बार देखिए बढ़ के दो हज़ार छः सौ अस्सी करोड़ रुपए पे पहुंचने का पूरा पूरा चांस है। बट रेवेन्यू के अंदर क्या बोला ये देख लेते हैं। तो देखिए प्रॉफिट हो सकता है कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे गिरावट हो, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे थोड़ा सा मार्जिनल हमें तेज़ी देखने को मिले, but at the same time ये भी मेंशन किया इन्होंने अपने जो फोरकास्ट में कि इस बार जो है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपनी की जो टोटल रेवेन्यू है वो दोस्तों डिक्लाइन होगा, मतलब डाउन होगा। कितना? 5.2 परसेंट, टोटल बाईस हज़ार दस करोड़ के आसपास कंपनी रेवेन्यू जनरेट कर सकता है, जो कि लास्ट ईयर पे हमने देखा था ये फिगर था तेईस हज़ार दो सौ उनतीस करोड़ रुपए, जो कि इस बार ऑलमोस्ट पाँच परसेंट के आसपास डाउन होगा। But at the same time ये भी मेंशन किया कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे भी डिक्लाइन होगा, जहां पे प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में मेंशन किया था कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे एटलीस्ट थोड़ा बहुत मार्जिनल जो कि ऊपर की तरफ मूव करेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेंशन किया कि लगभग टू पॉइंट टू परसेंट के आसपास डिक्लाइन होगा, जो कि लास्ट क्वार्टर में हमने देखा था कंपनी की टोटल रेवेन्यू था बाईस हज़ार पाँच सौ पंद्रह करोड़, इस बार गिर के बाईस हज़ार दस करोड़ के आसपास होने का चांस है। ठीक है, तो अब देखिए ये तो बेसिकली फोरकास्ट है, बट एक्चुअल आपको मालूम पड़ेगा बारह तारीख को। तो बारह तारीख देखिए Wipro की शेयर होल्डर के लिए खास करके बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने जा रहा है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट देखिए यूबीएस। यूबीएस बेसिकली एक बहुत बड़ा ग्लोबल बैंक है, ठीक है, तो उनके तरफ से कुछ शेयर को अपग्रेड किया, रेटिंग होता है ना रेटिंग, तो वैसे ही कुछ शेयर को डाउनग्रेड किया। तो यूबीएस ने यहाँ पे अपग्रेड किया है Infosys को, साथ में डाउनग्रेड किया है दोस्तों Wipro को, और उसके साथ साथ जेपी मॉर्गन, इसका तो नाम तो आपने अक्सर सुना ही होगा मेरे मुंह से, जेपी मॉर्गन बड़े बड़े मतलब बड़ी बड़ी कंपनी को, अच्छी अच्छी कंपनी को पचास परसेंट गिरवा देता है। तो वही जेपी मॉर्गन इस बार टीसीएस को अपग्रेड किया, ठीक है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट्स है कि यूबीएस नाम करके जो बड़े बैंक्स है, ग्लोबल बैंक्स, इनकी तरफ से Wipro को डाउनग्रेड किया है। But at the same time ये भी देख लीजिए कि एक एनालिस्ट है, एनालिस्ट द्वारा बाइंग रिकमेंड किया है, साथ में ये भी मेंशन किया सी बाइंग अपॉर्चुनिटी। कौन कौन सी कंपनी, एक तो हो गया आपका कनारा बैंक, दूसरा हो गया जीएमआर एयरपोर्ट्स के अंदर, तीसरा हो गया Wipro, चौथा हो गया सिप्ला, एच एल। एच एल, अच्छा एच एल बोलने से याद हुआ दोस्तों, एच एल के ऊपर ऑलरेडी मैं लास्ट वीडियो में कवर कर चुका हूँ, बहुत बढ़िया न्यूज़ है, एक न्यू सेगमेंट पे कंपनी व्यापार करने जा रहा है। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा, रिक्वेस्ट करूंगा पहले ये वीडियो खत्म कीजिए, एच एल वाला वीडियो जरूर एक बार चेकआउट करना चैनल पे विजिट करके, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। फिलहाल देखिए यहाँ पे एनालिस्ट की तरफ से Wipro को बाई करने का यहाँ पे रिकमेंड दिया है। और एक इंपॉर्टेंट अपडेट मैं आपको दिखा देता हूँ। अपडेट ये है कि कल रात में हमने देखा था obviously US market job data की वजह से जो कि अनएम्प्लॉयमेंट रेट का जो डेटा है वो आउट हुआ, जिस वजह से बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल जरूर था। बट Wipro लिमिटेड, जैसे कि आपको मालूम है कि इंडियन मार्केट के साथ साथ यूएस मार्केट में भी इक्वली लिस्टेड है, और यूएस मार्केट में Wipro लिमिटेड की एडीआर वर्जन के रूप में जो ट्रेड होता है उसमें 1.31 परसेंट ऊपर मूव करके क्लोजिंग दिया। ये बेस्ट पार्ट है। जहां पे Infosys की एडीआर वर्जन की बात करें इतना ज़्यादा हमें मूवमेंट देखने को नहीं मिला। देखिए सिर्फ और सिर्फ one sorry zero point one seven percent ऊपर जाके मूव किया। वही अगर हम बात करें Wipro लिमिटेड का जो एडीआर वर्जन है लास्ट नाइट को मतलब यूएस मार्केट में one point three one percent ऊपर आके क्लोजिंग है, तो ये बेस्ट पार्ट है, ठीक है। और उसके साथ साथ देखिए Wipro के अंदर ना एक चीज़ मैं रेगुलर बेसिस पे देख रहा हूँ कि इसमें डिलीवरी काफ़ी अच्छा हो रहा है। मैं आपको एक बार लास्ट डे का डिलीवरी दिखाता हूँ। ये देखिए टोटल वॉल्यूम ट्रेड हुआ था ऑलमोस्ट 84 लैक्स के ऊपर शेयर, जिसमें डिलीवरी देखने को मिला 25 लैक्स के ऊपर शेयर, यानी परसेंटेज ऑफ डिलीवरी ऑलमोस्ट आपको 30 परसेंट के आसपास 29.99% लास्ट डे देखने को मिला, ठीक है। तो मतलब डिलीवरी इसमें काफ़ी अच्छा खासा देखने को मिला है। अब चलिए दोस्तों, ये तो सारे न्यूज़ हमने कवर कर लिया। अब बात करेंगे टेक्निकल चार्ट पैटर्न को एनालिसिस करते हुए, क्या आपको Wipro में इन्वेस्ट करना चाहिए या इससे बेटर ऑप्शन आपके पास है, या आपके पास अगर शेयर है तो क्या करें। तो चलिए टेक्निकल चार्ट पैटर्न पे ओपन कर लिया Wipro की लास्ट तीन महीने की कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न। शुरुआत करेंगे एनालिसिस, बट उसके पहले अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज वीडियो को लाइक करना, साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब करके जरूर रखना। तो दोस्तों हाल फिलहाल पर हमने देखा Wipro में तेजी भी था, हाल फिलहाल पे Wipro में गिरावट भी हुआ। उसके साथ साथ जो आरएसआई इंडेक्स का नंबर निकल कर है ऑलमोस्ट 59.31 के आसपास। और देखते ही देखते Wipro अपना जो कुछ महीनों का एक स्ट्रॉन्ग क्रूशियल लेवल या रेजिस्टेंस लेवल भी आप बोल सकते हो, साढ़े चार सौ का नंबर जिसमें मल्टीपल टाइम हिट किया था, उसके बाद सपोर्ट भी मिला था बहुत बार, उसको फाइनली क्रॉस करके ऊपर पहुंच चुका है। और हाल फिलहाल पे हमने देखा दिसंबर के महीने पे शेयर अपना all time all time high बोलना गलत होगा, सॉरी, फिफ्टी टू high touch किया है ऑलमोस्ट चार सौ अस्सी रुपये के आसपास, ठीक है। उसके बाद लगातार तीन दो तीन दिन हमें देखा IT IT sector में थोड़ा करेक्शन हुआ था because of US market, तो यहाँ पे भी थोड़ा अनस्टेबल था, थोड़ा बहुत गिरावट हुआ। बट एक बात अच्छी है कि नीचे गिरावट जरूर हुआ, चार सौ अस्सी से गिरा, बट साढ़े चार सौ के नीचे नहीं पहुंचा, ये बेस्ट पार्ट है। तो देखिए सबसे पहली अगर हम बात करें अगर आपको इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, तो देखिए मेरे अकॉर्डिंग अगर मेरा पर्सनल ओपिनियन मानेंगे तो मैं बोलूँगा Wipro से बेटर ऑप्शन है Infosys, Wipro से बेटर ऑप्शन है एचसीएल टेक। आप बोले पूछेंगे कि किस बेसिस पे बोल रहा है, तो देखिए Infosys का जो बैलेंस शीट है वो काफ़ी अच्छा है Wipro से कंपेयर टू Wipro. उसके साथ साथ Infosys का डिविडेंड यील्ड बहुत बढ़िया है। और अगर आप बात करें एचसीएल टेक का, तो Wipro की ऑलमोस्ट मतलब करीब आप बोल सकते हो कि मार्केट कैप वाइज बेस करके वो एचसीएल टेक ही है, ठीक है। तो एचसीएल टेक का परफॉर्मेंस हमें हर एक क्वार्टर में बहुत बढ़िया देखने को मिला। मतलब जहाँ पे टीसीएस, Infosys, Wipro इतना स्ट्रगल कर रहा है, वही एचसीएल टेक हर एक क्वार्टर में ईयर ऑन ईयर बेसिस पे हो, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे हो, पाँच से दस परसेंट के आसपास हमें ग्रोथ हर एक सेगमेंट पे देखने को मिला। तो कहीं ना कहीं मैं बोलूँगा कि एचसीएल और Infosys बेस्ट ऑप्शन है मेरे, मतलब सॉरी बेटर ऑप्शन है मेरे अकॉर्डिंग। बट स्टिल अगर आपको Wipro में इन्वेस्ट करना है तो उस केस में आपको बोलूँगा कि साढ़े चार सौ, जैसे कि लास्ट डे भी हमने देखा साढ़े चार सौ के आसपास शेयर क्लोजिंग दिया, तो लॉन्ग टर्म की पॉइंट ऑफ व्यू को रख के आप चाहे तो साढ़े चार सौ के आसपास भी इसमें इन्वेस्ट करना शुरू कर सकते हो, क्योंकि इतने स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस ब्रेक करने के बाद अभी जो सपोर्ट है ना वो साढ़े चार सौ बहुत बढ़िया से देगा। तो जिस बेस में मैं बोलूँगा अगर आपको इन्वेस्ट करना है, ठीक है, सबसे बेटर ऑप्शन तो ऑब्वियसली Infosys और एचसीएल टेक है, बट फिर भी अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो साढ़े चार सौ के आसपास आप चाहे तो इसमें इन्वेस्ट करना शुरू कर सकते हो। क्योंकि और दोस्तों ऊपर की तरफ अगर हम रेजिस्टेंस की बात करें तो ऑब्वियसली बुलिंजर बैंड का जो अपर बैंड है जिसका नंबर अप्रॉक्सीमेटली 480 का अराउंड ही निकल के आ रहा है, चार सौ छियासी के आसपास, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ टाइम पहले आया था, रेजिस्टेंस फेस किया और नीचे की तरफ मूव हुआ होता, ठीक है। तो I think यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस या इमीडिएट टारगेट भी हो सकता है, ठीक है। तो इमीडिएट अगर हम बात करें बाई करना तो साढ़े चार सौ के ऊपर ही I think कि बाई करना एकदम सेफ रहेगा, सेफ ऑप्शन रहेगा। बाकी देखिए आपका अगर शेयर है मैं बोलूँगा बड़े कंपनी है, चाहे आप लॉस में हो प्रॉफिट में हो, लॉस में हो तो गलती से सेल मत करना, एटलीस्ट लॉस में तो सेल मत ही मत ही करना, और आप प्रॉफिट में भी हो मैं बोलूँगा होल्ड कीजिए लॉन्ग टर्म के लिए, अच्छी कंपनी है, ठीक है। बाकी फिर भी अगर आपका कोई क्वेरीज है प्लीज़ मुझे सवाल पूछते हैं कमेंट के थ्रू। फिलहाल इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।